नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation Bharat में और राकेश। देश के हित में नागरिकता संशोधन कानून के समर्थन में अब स्वयं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उतर चुके हैं। उन्होंने Twitter पर IndiaSupportCAA हैशटैग के साथ इस कैंपेन की शुरुआत कर दी है। पीएम मोदी ने अपने इस अभियान की शुरुआत करते हुए लिखा कि भारत caa का समर्थन करता है, क्योंकि caa सताए गए शरणार्थियों को भारत में नागरिकता देने का कानून है, यह किसी की नागरिकता लेने का कानून नहीं है। इसी के साथ उन्होंने ये भी लिखा कि नमो ऐप पर caa से जुड़े कई दस्तावेज, कई वीडियोस और कंटेंट मौजूद है, जिसे आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने IndiaSupportCAA के साथ सदगुरु का एक वीडियो भी शेयर किया है। उसमें लिखा है कि आप सदगुरु से caa यानी कि नागरिकता संशोधन कानून से जुड़े विभिन्न पहलुओं के बारे में विस्तार से सुने। पीएम मोदी ने कहा कि सदगुरु ने इसमें ऐतिहासिक संदर्भों, भाईचारे की हमारी संस्कृति पर शानदार ढंग से प्रकाश डालता है। उन्होंने निहित स्वार्थी समूहों द्वारा गलत सूचना फैलाए जाने के बारे में भी बताया है। बीते हफ्ते रामलीला मैदान में एक बड़ी रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि नागरिकता कानून और प्रस्तावित एनआरसी भारतीय मुस्लिमों से इसका कुछ भी लेना देना नहीं है। इसके साथ ही नरेंद्र मोदी ने एक ट्वीट कर लोगों को इस बारे में जानकारी दी। प्रधानमंत्री ने कहा कि एक झूठ फैलाया जा रहा है कि यह सरकार लोगों के अधिकार को छीनने के लिए एक कानून लेकर आई है। मोदी ने कहा कि वोट बैंक की राजनीति करने वाले और खुद को भारत का भाग्य विधाता मानने वाले और देश की जनता द्वारा नकार दिए गए दलों ने गलत इरादे से नापाक खेले हैं और ऐसे लोगों को पहचानने की आवश्यकता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि ये कानून नागरिकता उन लोगों पर लागू होगा जो बरसों से भारत में ही रह रहे हैं। किसी नए शरणार्थी को इस कानून का फायदा नहीं मिलेगा। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से धार्मिक प्रताड़ना की वजह से आए लोगों को सुरक्षा देने के लिए यह कानून है। मोदी ने कहा कि यह संसद में बोला गया है, इस कानून का इस देश के अंदर रह रहे 130 करोड़ लोगों से कोई वास्ता नहीं। उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी ने कहा था कि पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू और सिख साथियों को जब भी लगे उन्हें भारत आना चाहिए तो उनका स्वागत है। ये रियायत तब की भारत की सरकार के वादे के मुताबिक है। मोदी ने कहा कि सरकार के वादे के ये मुताबिक ही हो रहा है। मोदी ने यह भी कहा कि एनआरसी हमने तो बनाया नहीं, कैबिनेट में आया नहीं, संसद में आया नहीं, झूठ कहा हुआ आखिर क्यों खड़ा किया जा रहा है। मोदी ने अपने संबोधन में पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, तृणमूल कांग्रेस प्रमुख ममता बनर्जी, माकपा नेता प्रकाश करात सहित कुछ अन्य दलों के नेताओं द्वारा पूर्व में दिए गए बयानों का हवाला देते हुए कहा कि इन्होंने पहले इसके पक्ष में बातें कही थी।
कांग्रेस सहित कुछ विपक्षी दलों पर निशाना साधते हुए मोदी ने कहा कि वोट बैंक की राजनीति करने वाले और खुद को भारत का भाग्य विधाता मानने वाले आज जब देश की जनता द्वारा नकार दिए गए हैं तो इन्होंने अपना पुराना हथियार निकाल लिया है। बांटो, भेद करो और राजनीति का उल्लू सीधा करो। नरेंद्र मोदी ने कहा कि सौ वर्ष पुराने राजनीतिक दलों से जुड़े नेता शांति के लिए एक आवाज उठाने को तैयार नहीं और मौन रहकर पुलिसकर्मियों और अन्य लोगों पर हिंसा को बढ़ावा दे रहे हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज जो लोग कागज सर्टिफिकेट के नाम पर मुस्लिमों को भ्रमित कर रहे हैं, उन्हें ये याद रखना चाहिए कि हमने गरीबों की भलाई के लिए योजनाओं के लाभार्थी चुनते समय कभी भी कोई कागजातों की बंदिशें नहीं लगाई।
तो आपने देखा कि अपने अभियान के माध्यम से एक पहल की कोशिश की गई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, ताकि caa को लेकर जो देश में गतिरोध देखे जा रहे हैं, जो गतिविधियां देखी जा रही है निगेटिव वे में, उसे सात्विक रूप दिया जा सके और लोगों को समझा पाए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। इसको लेकर Twitter पर एक अभियान उनके द्वारा चलाया जा रहा है। देखना अहम होगा कि उनके इस अभियान के बाद देश में किस तरह का माहौल बनता है और लोग कितने समझ पाते हैं caa को लेकर। फिलहाल Nation Bharat में खबरों का सिलसिला जारी है। खबरों में अपडेट बने रहने के लिए देखते रहे Nation Bharat. साथ ही हमारे वीडियोस को आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि कोई खबर छूट न पाए।